गर्मियों का मौसम चल रहा है और इसी सीज़न में कटहल बहुत अच्छी मिलते हैं। इसके बाद आपको उतनी अच्छी शायद ही मिले। तो आज बनाएंगे कटहल की kofta curry. बहुत सिंपल रेसिपी है, बहुत ही आसान तरीके से मैं आपको बनाना बताऊंगी। रेसिपी को पूरा ज़रूर देखें, तभी आपको समझ में आएंगे और ये रेसिपी बहुत ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। और इस रेसिपी को बनाने के लिए हमें चाहिए कटहल। तो यहाँ पर मैंने कटहल ले लिया है, जिनको मैंने तीन व्हिसल तक बॉयल कर लिया है और इसे पूरी तरह से ठंडा कर लिया है। तो ठंडा हो जाने के बाद भी इसमें काफ़ी ज़्यादा मॉइस्चर रहते हैं। तो इस तरह से इसे स्क्वीज़ करते हुए इसमें जो एक्स्ट्रा पानी है उसे निकाल के अलग कर देंगे, क्योंकि इसमें पानी का मात्रा अगर ज़्यादा रह गई हो तो इसे हम फ्राई करते समय काफ़ी सारा दिक्कतें आ सकती है, ये फट सकते हैं। तो इस वजह से इसे निचोड़ते हुए इसमें जितना भी पानी हो उसे पूरी तरह से निकाल लेना ही सही रहता है। और आखिर में जो बीज बचे रहे उनको भी निकाल लेंगे। और यहाँ पर आप देख सकते हो कि कितने सारे पानी इसमें से अलग हो गए हैं। तो अभी ये जो कटहल है इनको क्या करेंगे, इनको इस तरह से हाथ से मसल लेंगे, एकदम पेस्ट जितना बना लेंगे, जितना हो सके दरदरा ही रहेंगे, इसमें रेशे रहेंगे, फिर भी इसे मसल लें इस तरह से। और उसके बाद इसमें ऐड कर देंगे नमक स्वाद अनुसार, साथ में डाल देंगे हल्दी पाउडर, लाल मिर्च का पाउडर अपने टेस्ट के हिसाब से डालें। फिर इसमें डाल देंगे भुना हुआ जीरा पाउडर, साथ में डाल देंगे थोड़ी सी जीरा, उसी के साथ ऐड कर देंगे बारीक कटे हुए धनिए का पत्ता। साथ में हमें चाहिए नींबू का रस। तो यहाँ पर मैंने आधा नींबू को निचोड़ के इसका रस निकाल लिया है इसमें। और फिर इसमें डाल देंगे बेसन। तो यहाँ पर दो बड़े चम्मच मैंने बेसन ले लिया है। तो इतने से कटहल के लिए दो बड़े चम्मच बेसन ही सही रहते हैं। तो अभी इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करते हुए एक सॉफ्ट सा डो बना लेंगे। वही मैंने पहले कहा था, अगर इसमें ज़्यादा पानी रहेंगे तो इसे बाइंड करना काफ़ी मुश्किल रहते हैं। तो हाथ में थोड़ा सा तेल लगा लेंगे ताकि ये हाथ में ना चिपके। और फिर इसमें से छोटे छोटे लोइयाँ निकालेंगे और दोनों हाथ की मदद से इसे इस तरह से घुमाते हुए छोटे छोटे बॉल्स बना लेंगे। बहुत ज़्यादा बड़ा इसको ना बनाएं, आप चाहो तो मीडियम या फिर छोटे साइज़ में इसे बना सकते हो। बहुत ज़्यादा बड़ा बनाने से क्या होता है, इसके अंदर थोड़ा सा कच्चापन रह जाते हैं। तो इस वजह से मैं प्रेफर करती हूँ कि इसे मीडियम साइज़ में ही बनाए जाए। एकदम छोटे बनाओगे तो दिखने में भी उतना अच्छा नहीं रहते हैं। तो इस तरह से सभी को बनाकर तैयार कर लेंगे। और ये देखिए, ये सभी तैयार हो चुके हैं। तो अभी इसको हम साइड में रख देंगे और उसके बाद हमें मसाला बनाना है। तो मसाला बनाने के लिए हमें चाहिए हरी मिर्च, लहसुन की कलियाँ, अदरक हमें चाहिए और साथ में चाहिए एक बड़े साइज़ का प्याज। तो अभी इसे हमें बिना पानी डाले मिक्सी में ब्लेंड करके एकदम स्मूथ पेस्ट हमें इसमें से बनाना है। कहीं पर भी कोई भी लम्प या फिर कोई भी मसाला थोड़ा सा भी रहना नहीं चाहिए, एकदम स्मूथली ब्लेंड हो जाना चाहिए इस तरह से। तो इसे अलग बर्तन में निकाल लेंगे। तो अभी हमें जो करना है, एक कढ़ाई में तेल गरम कर लेंगे और फिर उसमें ये जो कटहल के कोफ्ते हैं इसको फ्राई कर लेंगे। तो फ्राई करने के लिए गैस का फ्लेम मीडियम लो रखेंगे और एक ही बार में बहुत सारा कटहल नहीं डालेंगे, उससे टेम्परेचर लूज़ होकर कटहल फट सकते हैं या फिर कच्चा भी रह सकते हैं। तो बीच बीच में इस तरह से गोल गोल घुमाते हुए इसको फ्राई कर लेंगे। इसमें हम करछी का यूज़ नहीं करेंगे, बस कढ़ाई को घुमाते हुए इसे हम फ्राई कर लेंगे जब तक कि ना इसका कलर इस तरह से आए। और ये देखिए हर एक कोफ्ता पूरी तरह से फ्राई होके तैयार हो गए हैं। इसे साइड में रख देंगे। फिर कढ़ाई में तीन से चार चम्मच सरसों का तेल लेंगे, उसमें डाल देंगे जीरा, साथ में हमें चाहिए कुछ तेज़पत्ता और उसी के साथ खड़ा गरम मसाला डाल देंगे। तो यहाँ पर मैंने दालचीनी, इलायची, लौंग और जावित्री ले लिया है। तो इसे डालने के बाद थोड़ा सा चटकने देंगे ताकि इसका फ्लेवर तेल में आ जाए। उसके बाद इसमें ऐड कर देंगे थोड़ा सा नमक, ताकि बाद में हम जो मसाले डालेंगे वो ना छिड़के। धन इसमें हल्दी पाउडर डाल देंगे, जीरा पाउडर डालेंगे, धनिए का पाउडर डाल देंगे और कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर डाल देंगे। और इन सब मसाला डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि मसाला थोड़ा सा भुन जाए, पर बहुत ज़्यादा टाइम तक नहीं भुनना है, कुछ ही सेकंड्स तक। और उसके बाद उसमें डाल देंगे ये पेस्ट की हुआ मसाला जो कि हमने प्याज, अदरक, लहसुन के साथ बना लिया है। और इसे डालने के बाद इसे हमें अच्छे से भूनना है क्योंकि प्याज यहाँ पर पूरी तरह से कच्चा है और कच्चा प्याज को भूनना थोड़ा सा ट्रिकी होते हैं, थोड़ा सा टाइम लगते हैं। तो गैस का फ्लेम मीडियम लो रख के हमें प्याज को बहुत अच्छे से भूनना है ताकि प्याज का कच्चापन चली जाए। तो जब तक कि ना इसके ऊपर से हल्का हल्का तेल छोड़ना चालू हो जाए तब तक हमें इसको भूनते रहना है। और एक बार ये भून जाए इस तरह से तो इसके बाद इसमें ऐड कर देंगे फेंटे हुए दही। तो मैंने यहाँ पर घर की बनी हुई दही लिया है तीन से चार चम्मच और इसको मैंने अच्छे से फेंट लिया है और इसे इस तरह से डाल देंगे। और गरम कढ़ाई में दही जाने के बाद ये कर्डल हो सकते हैं, तो उसके लिए हमें जो करना है, दही जब इसमें हम डालें तो तुरंत ही इसे चलाते रहना है, नहीं तो दही फट सकते हैं। दही का पानी एक साइड हो जाते हैं और बाकी जो सॉलिड पोर्शन है वो अलग हो जाते हैं, तो कि पूरा जो मेहनत है वो बेकार हो जाते हैं। तो इस वजह से दही डालने के बाद इसे तुरंत कंटिन्यूअसली चलाते रहना बहुत ज़रूरी है जब तक कि ना दही का पानी पूरी तरह से सूख जाए।
और एक बार ये तैयार हो जाए इसके बाद इसमें ऐड कर देंगे पानी। यहाँ पर मैंने डेढ़ कप पानी लिया है और डेढ़ कप पानी ही हमें यहाँ पर ज़रूरत है। उसी के साथ इसमें ऐड कर देंगे नमक स्वाद अनुसार। पहले भी थोड़ा सा नमक हमने डाला है तो नमक को बहुत ध्यान से डालें। साथ में डाल देंगे गरम मसाला पाउडर, ये आधा चम्मच लिया है मैंने। अब इन सब चीज़ों को आपस में मिलाकर अच्छे से मिक्स कर देंगे ताकि पानी के साथ सभी मसाला बहुत अच्छे से मिक्स हो जाए। और फिर हमें जो करना है इसका ढक्कन लगाना है। ढक्कन लगाने के बाद पानी में बॉयल आ जाए तब तक हम इंतज़ार करेंगे। और एक बार पानी में बॉयल आ जाए तब हम इसमें ऐड करेंगे फ्रेश क्रीम, जो कि ऑप्शनल है पर अगर है तो ज़रूर डालें। ये फ्रेश क्रीम क्या होता है? फ्रेश क्रीम होता है कच्चे दूध को आप फ्रिज में रख दीजिए पूरा चौबीस घंटों तक, और उसके बाद अगले दिन जब उसके ऊपर जो मलाई जम जाते हैं उसे कहते हैं फ्रेश क्रीम। हम बॉयल दूध को फ्रिज में रख के जो ऊपर जो मलाई निकालते हैं वो फ्रेश क्रीम नहीं होता है, उससे घी बटर ये सब बनते हैं। लेकिन फ्रेश क्रीम जो होते हैं वो कच्चे दूध के ऊपर जमते हैं, वो होता है फ्रेश क्रीम। तो मैंने यहाँ पर दो से तीन चम्मच फ्रेश क्रीम डाल दिया है और उसके बाद जो कोफ्ते हमने बनाए थे उसे डाल देंगे। पर ध्यान रखिएगा फ्रेश क्रीम ऑप्शनल है, अगर आपके पास है तो ही डालें, पर इसे डालने से इसका टेक्सचर और फ्लेवर दोनों ही बहुत अच्छे आते हैं। तो एक कोफ्ते को डाल देंगे और उसके बाद इसे थोड़ा सा चला देंगे और फिर इसे ढक्कन लगाकर दो से तीन मिनट तक पका लेंगे ताकि इसके अंदर सारा जो फ्लेवर है, जो ये ग्रेवी का जो फ्लेवर है वो इसके अंदर तक चले जाए और ये थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए। तो उसके लिए इसे दो से तीन मिनट तक ढक्कन लगाकर मीडियम फ्लेम पे पका लेंगे, उससे ज़्यादा इसे ना पकाएं। तो ये देखिए तीन मिनट हो गए हैं, ग्रेवी भी काफ़ी ज़्यादा कम हो गए हैं। तो इस स्टेज में मैं गैस का फ्लेम ऑफ कर दूंगी क्योंकि यहाँ पर जितने भी ग्रेवी है वो ठंडा हो जाने के बाद और कम हो जाएंगे। तो इतना ग्रेवी तक हम छोड़ देंगे, गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और उसके बाद इसमें ऐड कर देंगे कटे हुए धनिए का पत्ता, ये ऊपर से इस तरह से डाल देंगे। और धनिए का पत्ता डालने के बाद इसमें ऐड कर देंगे थोड़ा सा घी, क्योंकि ये वेजिटेबल है तो वेज रेसिपी बनाने के बाद थोड़ा सा घी ऊपर से डाल देंगे तो बहुत अच्छा टेस्ट करते हैं। तो एक चम्मच भर के मैंने यहाँ पर घी ऐड कर दिया है। अभी इसे वापस से ढक्कन लगाकर पाँच मिनट छोड़ देंगे ताकि सभी फ्लेवर एक जगह आ जाए और ग्रेवी भी थोड़ा सा कम हो जाए। तो ये देखिए पाँच मिनट बाद ग्रेवी काफ़ी ज़्यादा कम हो चुकी है क्योंकि ये जो कोफ्ते हैं वो ग्रेवी को अपने अंदर एब्जॉर्ब कर लेता है। तो ये देखिए इतना ग्रेवी हमें चाहिए और ये बहुत ज़्यादा टेम्पटिंग लग रहे हैं, इसमें से बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। आप इसे स्टीमिंग राइस, रोटी, पराठा, कुलचा कुछ भी देकर सर्व कर सकते हो, ये बहुत अच्छे लगते हैं। और इसे ठंडा या फिर गर्म आप सर्व कर सकते हो। तो ये देखिए ये कितनी अच्छी बन के तैयार हो गए हैं। घर पर इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो इसे अभी गर्मा गर्म सर्व कर देंगे। और कोई भी सुझाव हो तो मुझे अपने कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। दूसरा कोई भी रेसिपी आपको देखना है तो वो भी बताइएगा। और आज की ये रेसिपी आपको पसंद आते हो तो इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कर दीजिएगा।